नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. शुरुआत आज के राशिफल की। पूरा दिन आपका कैसा बीतने वाला है, क्या कुछ मिलने वाला है, और सबसे बड़ी बात आप लोगों के लिए हम बहुत आभारी हैं कि आपने हमारे इस कार्यक्रम को सुपरहिट किया हुआ है। 80 से 90 हज़ार लोग पर डे के लगभग पहुंच चुके हैं और 1 लाख तक हम लोग पहुंचने वाले हैं प्रतिदिन का राशिफल। बड़ी उपलब्धि मेरे लिए है। बस आप लोग यूं ही कार्यक्रम को शेयर किया करिए, हर ग्रुप में भेजा करिए, हर मैसेंजर पे भेजा करिए, दोस्त को दिया करिए, कोई ना कोई तो जुड़ेगा ही और यह हमारे आपके परिवार को बहुत आगे लेकर के जाएगा। शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि है आज। चंद्रमा कुंभ राशि में सुबह छः बजकर छप्पन मिनट तक, इसके बाद मीन में उदय चंद्रमा का। आज का नक्षत्र रहेगा पूर्वा भाद्रपद दोपहर एक बत्तीस तक, इसके बाद उत्तरा भाद्रपद। योग रहेगा आज का सुकर्मा। तदनुसार दिनांक 7 अगस्त दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय सुबह साढ़े दस से लेकर बारह बजे तक। राहु काल नए और शुभ काम के लिए मना करता है, लेकिन गुलिक काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। बोलता है कि जो चाहे आप कर सकते हैं, हर काम आपका बन जाता है। मेष से लेकर के मीन तक आज का पूरा दिन आपका बीतने कैसे वाला है, इसकी जानकारी अब हम आपको बताएंगे। लेकिन एक और जानकारी दे देते हैं। आगामी दिनांक 11 सितंबर से 17 सितंबर मातृनवमी से अमावस तक श्राद्ध पक्ष में गया जी में आप सबके लिए पिंडदान की व्यवस्था कर रहे हैं। आप सब में से हजारों लाखों लोग ऐसे होंगे जो किसी न किसी कारणवश गया जी में जा कर के पिंडदान नहीं कर पाते। ऐसे हर किसी के लिए आपका ये एस्ट्रो फ्रेंड एक अद्भुत अवसर दे रहा है। आप हमारे साथ गया में आ सकते हैं। लॉकडाउन का समय है, वैसे उस समय तक खुल जाना चाहिए। हम वहाँ पर लेकिन कंफर्म जा रहे हैं। अगर आप नहीं आ सकते तो आपके नाम से एक ब्राह्मण की नियुक्ति की जाएगी जो आपके बिहाफ पर वहाँ पर आपके लिए पिंडदान की पूरी व्यवस्था देखेंगे। हर एक व्यक्ति को व्यक्तिगत तौर पर हम एक ब्राह्मण हायर करके देंगे और 7 दिन तक लगातार भागवत कथा का पाठ, भागवत कथा। तो बस इंतज़ार करना होगा हमारे उस खास समय का।
लेकिन बुकिंग चल रही है। Nine three five four six one nine two five zero पर, nine five six zero four four seven zero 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 पर, nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सअप करिए गया जी 2020 लिख करके पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। बहुत आभार। शुरुआत करते हैं आज के राशिफल की, आज की भविष्यवाणी की। मेष से लेकर के मीन तक के लिए शुरुआत सबसे पहले मेष राशि का। पढ़ाई के लिए आज कुछ परेशान होना पड़ेगा, शिक्षा में मन कम लगेगा, कुछ स्वास्थ्य को लेकर के परेशानी रहेगी। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी, व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव की स्थिति आ सकती है। प्राइवेट सेक्टर वालों को थोड़ा सा सोच समझ करके कदम बढ़ाना होगा। अकस्मात आपके लिए एक शुभता की स्थिति बन रही है। व्यापारिक दृष्टिकोण से रुके धन की प्राप्ति दोपहर के बाद संभव है। दाम्पत्य जीवन बताएंगे, लेकिन पहले प्राइवेट सेक्टर। मेष राशि दिनांक 7 अगस्त। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में आज नई नौकरी की संभावना बनती है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए थोड़ा सा मुश्किल का समय रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ वर्क लोड आप पर बढ़ रहा है, कुछ वर्क का प्रेशर आप पर बनेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, रिश्ता मधुरता की तरफ है, तनाव खत्म होगा। दाम्पत्य जीवन में किसी तरह का दुराव नहीं। लव लाइफ में स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है। लव लाइफ की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं लग रही है। लव लाइफ में कुछ अंदर से परेशान रहेंगे। लव लाइफ की स्थिति जैसे आपके हाथों से कुछ जा रही है। स्वास्थ्य आपका बढ़िया है, स्वास्थ्य में किसी तरह की समस्या नहीं है। स्वास्थ्य में आ रही पूरी बाधाएं दूर हो रही हैं। दाम्पत्य जीवन आपके लिए स्वास्थ्य की वजह से भी कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। प्रयोग क्या करना है मेष वालों को आज का दिन बेहतर करने के लिए? किसी छोटे बच्चे को कुछ टॉफ़ी, चॉकलेट आदि दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरों को सलाह नहीं देना है। हरा रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ राशि, मानसिक शांति मिलेगी, मुश्किलों का हल निकलेगा, तनाव से मुक्ति मिलेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। बिजनेस में निवेश का दिन आज कहा जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें हैं आज, नौकरी में परेशानी, दिक्कत, समस्या आ सकती है। दाम्पत्य जीवन बताएंगे पहले सरकारी क्षेत्र। गवर्नमेंट सेक्टर में आज प्रमोशन की स्थिति बन सकती है। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र में आपके लिए एक अलग तरह का अवसर तैयार होगा। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में सब कुछ बहुत सकारात्मक चलेगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में गर्दन में समस्या, माथे में दर्द, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है।
प्रयोग क्या करना चाहिए? वृषभ राशि, प्रयोग के तौर पर आपको आज का दिन बेहतर करने के लिए दाहिने हाथ के अंगूठे पर थोड़ा सा सरसों का तेल लगाकर कदम बढ़ाना होगा। क्या नहीं करना है? दूसरों के काम में ताक झांक नहीं करना। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर। मिथुन राशि, दिनांक 7 अगस्त। मानसिक रूप से परेशान रहेंगे, पुरानी समस्या कोई आज सामने आ सकती है, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में चिंता ना करिएगा, बिजनेस में कुछ बड़ा करने का मौका मिलेगा। आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए धन का लाभ पूरी तरह दिखता है, नौकरी में प्रमोशन होगा, बॉस प्रसन्न रहेगा आज। दाम्पत्य जीवन बस थोड़ा सा इंतजार। सरकारी क्षेत्र मिथुन राशि, दिनांक 7 अगस्त, तनाव खत्म हो रहा है, तालमेल बहुत अच्छा रहेगा, गुड न्यूज़ मिलेगा आज। दाम्पत्य जीवन बहुत सकारात्मक होगा, संतान का सुख मिलेगा, परेशानियों का अंत होगा। आज लव लाइफ की स्थिति डामाडोल रहेगी, ब्रेकअप के चांसेस हैं, साथ छूट सकता है, तनाव बढ़ सकता है। आज स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ के साथ साथ गले में समस्या, गर्दन में दर्द आदि हो सकती है। प्रयोग के तौर पर मिथुन राशि वालों को पीला रंग कुछ अपने साथ कैरी करें, जैसे कपड़ा पहन सकते हैं, रुमाल रख सकते हैं, पीले रंग का धागा रख सकते हैं, ऐसा कुछ भी। येलो कलर आज शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है आज? आज यात्रा नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत 63। कर्क राशि, दिन बहुत मंगलकारी है, शिक्षा में लाभ होगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, किसी तरह के तनाव की स्थिति नहीं है। दाम्पत्य जीवन बस थोड़ा सा इंतजार, बताएंगे हम थोड़ी देर में। कर्क राशि के लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कुछ परेशानियां आ सकती हैं, बिजनेस में तनाव बढ़ेगा, कुछ साइनिंग अमाउंट कहीं फंस सकता है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा है आज, वाहन का सुख मिलेगा, नई नौकरी के प्रयास सफल होंगे। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, गवर्नमेंट सेक्टर वालों को बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, परेशानियों का अंत होगा। पति पत्नी के बीच संतान एक पुल का काम करेगा, परेशान एकदम से ना रहिएगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है, लव लाइफ में कुछ परेशानियां अचानक से बढ़ सकती हैं। हो सकता है कि लव लाइफ में आज उम्मीद से ज़्यादा दुख मिले। स्वास्थ्य आपके लिए अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य में दिक्कत नहीं है, माइग्रेन की समस्या दूर हो जाएगी। आज पेट संबंधी दिक्कत से भी मुक्ति मिलेगी। कर्क राशि 7 अगस्त, प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज माँ दुर्गा का ध्यान करके एक लौंग माँ दुर्गा को अर्पित करिएगा। क्या नहीं करना है आज? माता पिता से अभद्र व्यवहार नहीं करना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 60, गुलाबी। सिंह राशि, पढ़ाई में आज कुछ अवसर हाथ से निकलेंगे। शिक्षा में बहुत कंफर्ट नहीं रहेंगे। शिक्षा में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। शिक्षा क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए सब कुछ बहुत अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे, काम में उन्नति होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ रिश्ते में मधुरता आएगी, संतान का लाभ हुआ। लव लाइफ में ब्रेकअप की स्थिति बन रही है। लव लाइफ में कुछ बातें विवाद का रूप लेंगी, आरोप प्रत्यारोप की स्थिति रहेगी। सिंह राशि, स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो छाती में दर्द, पेट की समस्या, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग के लिए आज का दिन बेहतर करना है तो भगवान शिव का ध्यान करिएगा, ओम नमः शिवाय का जाप करें। क्या नहीं करना है सिंह राशि वालों को जबरदस्ती अपनी बात किसी से नहीं मनवानी। गुलाबी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा, परेशानियों का अंत होगा, लाभ के अवसर बनेंगे। कन्या राशि, स्वास्थ्य के मामले में कुछ शुभता होने की वजह से प्राइवेट सेक्टर वालों को विशेष शुभ स्थिति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र के लिए और प्राइवेट सेक्टर के लिए बॉस आज नासुर बन सकता है। शिकायतकर्ता आपके विरुद्ध षड्यंत्र करते हुए पकड़ा जाएगा, खासतौर पर गवर्नमेंट सेक्टर में। दाम्पत्य जीवन लेकिन अच्छा है कन्या राशि वालों के लिए। मैरिड लाइफ में किसी तरह का दुराव नहीं आ रहा है, सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन के बाद लव लाइफ की स्थिति देखें तो कन्या राशि वालों की लव लाइफ में आज जैसे किसी दोस्त की वजह से तनाव की स्थिति बढ़ सकती है, कोई आपके विरुद्ध गंभीर षड्यंत्र कर सकता है। कन्या राशि, लव लाइफ की स्थिति लास्ट स्टेज तक आज सेपरेशन ऐसा लगता है, संभालिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज शुगर, किडनी और दोपहर के बाद खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। कन्या राशि प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर गुलाब जल रखकर अपने ऊपर छिड़काव करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज ब्लैक कलर नहीं पहनना है। बादामी रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला, 7 अगस्त शुक्रवार, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई दोष नहीं दिखाई देता, टीचर्स प्रसन्न, लोग आपको फेवर करेंगे। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक रूप से एक अलग तरह का प्रभाव दिखेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता है, तनाव खत्म होगा, प्राइवेट सेक्टर में कुछ विशेष शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र के लिए एक नया अवसर आपको मिलने जा रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी।
दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच किसी का हस्तक्षेप परेशान कर सकता है। आज किसी छोटी सी बात पर बड़ा बवाल हो सकता है। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी है, बहुत लॉयल है, बहुत रॉयल है। आज समर्पण रहेगा, शादी की चर्चा कर सकते हैं। तुला राशि दिनांक 7 अगस्त दिन शुक्रवार। स्वास्थ्य के मामले में स्किन प्रॉब्लम, जुकाम बुखार की शिकायत हो सकती है। दोपहर के बाद पेट संबंधी समस्या और महिलाओं की गायनी प्रॉब्लम्स भी परेशान कर सकती है। प्रयोग के तौर पर आज का दिन बेहतर करना चाहते हैं तो तुला राशि वाले उल्टी हथेली पर सरसों का तेल रखकर किसी घर में ही एक दो बूंद पौधे के नीचे डाल दें। क्या नहीं करना है, बाहर का भोजन नहीं करना है आज। ऑरेंज कलर शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि दिनांक 7 अगस्त। शिक्षा में बड़ा अवसर मिलेगा आज, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, परेशान बिल्कुल ना रहिएगा, मजबूती आएगी। व्यापार बेहतरीन है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ी बहुत चिंता सता सकती है, प्राइवेट सेक्टर में सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र के लिए एक अलग तरह का प्रभाव दिखेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ विशेष आपको सपोर्ट मिलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, परेशानियों का अंत होगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ अलग तरह का प्रभाव आपको मिलेगा जो सबसे अनुकूल रहेगा। लव लाइफ सेपरेशन की नौबत आ सकती है, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। लव लाइफ में बहुत मुश्किल की घड़ी है। स्वास्थ्य के मामले में शुगर और बैक की प्रॉब्लम परेशान करेगी। प्रयोग क्या करना है वृश्चिक राशि वालों को? माँ दुर्गा का ध्यान करना है। ओम दुम दुर्गायै नमः। क्या नहीं करना है? आज काला रंग नहीं पहनना है, पीला रंग शुभ है। पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, लाभ के बड़े अवसरों की प्राप्ति है, लाभ का बड़ा अवसर होगा, कुछ विशेष सफलता मिलेगी। व्यापार अच्छा है, प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किल आ सकती है। दाम्पत्य जीवन आपका सकारात्मक रहेगा। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं, लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। आज स्वास्थ्य के मामले में सफलता मिलेगी, दवाओं का सेवन कम होगा। प्रयोग क्या करना है भैया आपके लिए? कच्चे चावल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज ज़्यादा दूसरे से नहीं उलझना है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, दिनांक 7 अगस्त शुक्रवार। शिक्षा के लिए आज फैसले लिए जा सकते हैं। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से परेशानियां थोड़ी बहुत आज परेशान कर सकती हैं। बिजनेस में आज कहीं निवेश करना आपके लिए भारी पड़ेगा।
प्राइवेट सेक्टर में कुछ मुश्किलें पहले से थी और कुछ अब आएंगी, नौकरी पर आंच आ रही है। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं, सब कुछ बहुत अनुकूल रहेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ अच्छा करने का प्रयास आज सफल होगा। दाम्पत्य जीवन के लिए भी क्या पूछना है, दाम्पत्य जीवन में कुछ बहुत सकारात्मक करेंगे आप। मैरिड लाइफ, संतान का सुख देगा, संतान के दायित्व की पूर्ति करेंगे, बच्चों की शादियां कर सकते हैं आज। लव लाइफ टफ रहेगा, कुछ परिस्थितियां आपके हाथ से जा रही हैं। स्वास्थ्य आपका अच्छा है, स्वास्थ्य में मकर राशि वालों को लाभ होगा, सांस की दिक्कत दूर हो रही, स्किन प्रॉब्लम दूर होगी, पेट से आज मुक्ति पाएंगे। व्याप-, व्यापारिक वर्ग को थोड़ा सा ध्यान देना होगा। अ, मकर राशि वालों के लिए उपाय क्या करना चाहिए आज? आज चीनी का दान शुभ होगा आपको। क्या नहीं करना है, किसी को सलाह मत दीजिएगा। लाल रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, 7 अगस्त, पढ़ाई लिखाई अच्छी है, शिक्षा में कोई दोष नहीं, तनाव खत्म होगा, परेशानियों का अंत होगा, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार अच्छा है, धन का लाभ होगा, मकान में निवेश कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बस थोड़ा इंतजार। कुंभ राशि, प्राइवेट सेक्टर, धन का लाभ होगा, बिल्कुल अलग तरह का, कुछ बहुत सकारात्मक होने जा रहा है। लव लाइफ की स्थिति बहुत शुभ रहेगी। दाम्पत्य जीवन में संतान का भी सुख आज मिल सकता है। स्वास्थ्य में गर्दन में दर्द, पेट, आंख की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर कुंभ राशि वालों को आज हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज किसी की सलाह न मानिएगा। हरा रंग शुभ है आज, पचपन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अंतिम राशि मीन, 7 अगस्त, शिक्षा। मीन राशि वालों के लिए पढ़ाई में आज अवसरों की तलाश नहीं करनी पड़ेगी। बहुत भारी भारी अवसर आज आपको प्रकृति दे रही है और सबसे बड़ी चीज कि बड़े काम आज आपके हाथों से संपन्न होंगे। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में भी निवेश कर सकते हैं आप। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ मानसिक अशांति रहेगी, निवेश मत करिएगा ज़्यादा। सरकारी क्षेत्र अद्भुत है, परेशानी दूर हो रही है, प्रमोशन हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानी आज अपनों से क्रिएट होगी, भाई बहन परेशान करेंगे। लव लाइफ बहुत अच्छा है, शादी की चर्चा करिए। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज का दिन किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज दूसरे पर बहुत भरोसा नहीं करना है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन। आइए अब जान लेते हैं आज का मेष से लेकर मीन तक का भाग्याक्षर, लेकिन जानकारी दे देते हैं। आगामी 11 से 17 सितंबर हम अपनी टीम के साथ गया जी में रहेंगे। मातृ नवमी से लेकर के और सर्वपितृ अमावस्या तक आपके लिए 7 दिनों में लगभग जितने पिंडदान वहाँ होते हैं 64 के आसपास सब हम करवाएंगे। 46 से 64 जितना होता है मूल जो, जो है। आपको आने की आवश्यकता नहीं है। अगर आना चाहते हैं तो आप अपने रिस्क पे आ भी सकते हैं, भाई कोरोना का समय है। लेकिन रिचुअल्स, परंपराएं जो होनी है वो तो होनी है। अगर आपने अपने पितरों का पिंडदान अब तक नहीं किया है तो पिंडदान के साथ भागवत की भी परंपरा है। पिंडदान के बाद वह पूर्ण तब तक नहीं माना जाता जब तक आप भागवत नहीं सुन लेते। तो 7 दिन का भागवत का भी कार्यक्रम हम यहाँ पर करेंगे, जिसका आपको हम वीडियो क्लिप वगैरह जितना भी ऑथेंटिकेशन के साथ भेजेंगे। तो नंबर आपके सामने है nine three five four six one nine two five zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero double four seven triple zero पर आप व्हाट्सएप या मैसेज कर सकते हैं। आइए जानते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष लाक्षर वृषभता, मिथुन हाक्षर कर्क छोटी ई, सिंह राक्षर कन्या का, तुला फाक्षर वृश्चिक या, धनु साक्षर मकर बा, कुंभ धाक्षर मीन या। ये आपके अपने शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिखकर अपने पास रख लीजिएगा। बहुत बहुत आभार। सक्सेस की काले तिल एक चुटकी किसी तुलसी के नीचे डाल दीजिएगा। तो ये पूरा पैकेज हम आपको समर्पित करते हैं और हमें अनुमति दीजिएगा, लेकिन तैयारी कर लीजिए। 11 सितंबर से 17 सितंबर श्राद्ध पक्ष नवमी से अमावस तक हमारे साथ गया जी में। नमस्कार, have a nice day. Shri Radhe.